अपरेशन के नाम से ही रोंग्टे खड़े हो जाते हैं भगवान ये दिन ना किसी दुश्मन को भी न दिखाए विसे यहां तो अपरेशन का नाम सुनकर कार्टिक भी डर गये हैं स्टापलस के सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है में नारा की जल्धी ब्रेन सर्जरी होगी और अगर ये सर्जरी सक्सिस नहीं होगी तो हमारी नारा की यादाश भी जा सकती है अरे आप ही सोचो ये कितना बड़ा रिस्क है नारा की जान को खत्रा हो सकता है यही तो सबसे बड़ा मसला है इसलिए कार्तिक डर रहे हैं हाला कि कार्तिक नायरा के सामने खुद को स्ट्रॉंग बनाने की कोशिश भी करेंगे लेकिन जब नायरा को operation थेटर में ले जाये जाएगा तो कार्तिक का डर सताने लगेगा कि अगर नायरा का operation ठीक से नहीं हो पाया उसके operation में क आपका डरना बिल्कुल लाजमी है लेकिन इस समय बस भगवान पर भरोसा रखिए नारा का उपरेशन बिल्कुल अच्छे से हो जाएगा वो कहते हैं जब दवा काम नहीं करती तो दूआ ही रंगलाती है फिलाल अब देखना ये है कि इस मुश्किल घड़ी में कार्तिक खु हो पाएगी ये सारी अपडेट्स जानने के लिए आप हमारे चानल को फॉलो कीजिए और पाईए अपने फेवरिट टीवी शो से जुड़ी हर ख़बर सबसे पहले वैसे ये ख़बर आपको कैसी लगे आप हमें कमेंट्स के जरिये जरूर बताया आपके कमेंट्स का बेस स आपरेशन के नाम से ही रोंग्टे खड़े हो जाते हैं भगवान ये दिन ना किसी दुश्मन को भी न दिखाए वसे यहां तो आपरेशन का नाम सुनकर कार्टिक भी डर गये हैं स्टापलस के सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है में नारा की जल्धी ब्रेन सरजरी होगी और अगर ये सरजरी सकसिस नहीं होगी तो हमारी नारा की यादाश भी जा सकती है अरे आप ही सोचो ये कितना बड़ा रिस्ख है नारा की जान को खत्रा हो सकता है यही तो सबसे बड़ा मसला है इसलिए कार्टिक डर रहे हैं हाला कि कार्टिक नारा के सामने खुद को स्ट प्रॉब्लम आ गई तो फिर नारा की यादास चली जाएगी और वो सब कुछ भूल जाएगी वहीं उसकी जान पर भी यह ऑपरेशन भारी पड़ सकता है कार्तिक आप जिस तकलीफ से गुजर रहे हैं हम समझ सकते हैं आपका डर्मा आपका डरना बिलकुल लाजमी है लेकिन इस समय बस भगवान पर भरोसा रखिए नारा का उपरेशन बिलकुल अच्छे से हो जाएगा वो कहते हैं न जब दवा काम नहीं करती तो दुआ ही रंगलाती है फिलाल अब देखना ये है कि इस मुश्किल घड़ी में कार्तिक खुद को कैसे समालते हैं क्या नारा की ब्र प्रिशिती है